हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आजकल के लाइफ स्टाइल में मोटापा एक बहुत बड़ा समस्या है और इसको सिर्फ दूर किया जा सकता है अपने खान पान और स्टाइल से। कैसा हमारा खान पान हो उसके ऊपर बहुत सारा डिपेंड करता है। जैसे कि हम लोग नॉर्मली खाना खाते हैं, पका हुआ खाना ज़्यादा खाते हैं, उसके साथ साथ कोई सलाद कुछ भी नहीं, कोई यूज नहीं करते। और <clears throat> मान लीजिए जैसे खाना खाते हैं, खाना खाने से पहले अगर आप मोटापा से अगर दूर होना चाहते हैं, उसके बारे में बात मैं करना चाहता हूँ आज। आप जब भी खाना खाने जाएं उसके आधा घंटा पहले एक गिलास, डेढ़ गिलास जो भी हो, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं, जितना आप पी सकते हो, आधा घंटा पैंतालीस मिनट पहले आप पानी पी लीजिए, उसके बाद ही आप खाना खाइए। खाना जब खाएंगे तो उसमें क्या होगा कि आपको जितनी भूख होती है वो भूख से थोड़ा आपको कम खाना खाया जाता है। तो उससे क्या होता है, आपका पेट तो भरा भरा लगता है, लेकिन अक्सर में पेट भरा नहीं होता। खाना जब आप कब खाएंगे तो उसके हिसाब से आपको धीरे धीरे ग्रेजुअली आपको वज़न कम हो जाएगा। लेकिन उससे भी हटके अलग ही एक तरीका है जो आम भाषा में यूज़ लोग नहीं करते हैं और ये यूज़ होता है ज़्यादातर। मैंने जो रिसर्च किया उसके हिसाब से मैं देखता हूँ जापानीज स्टाइल में, यानी वहाँ पे जो खाना खाया जाता है फिटनेस के लिए, आप देखिए जापानीज लोग कितने फिट और कितने कैसे स्लिम ट्रिम दिखते हैं। उसमें होता क्या है कि वहाँ पे रेनबो खाना खाने का स्टाइल है। रेनबो का मतलब रंग बिरंगी, यानी सब रंगों का खाना मिला के। तो सब रंगों का खाना तो बना नहीं सकते, बनता भी है थोड़ा बहुत, ऐसा बात नहीं, लेकिन उसके पास एक उपाय है, सलाद। जो हमारे सलाद हैं मिला जुला के खाइए, रंगीन सलाद, हर तरह के कलर मिला होना होना चाहिए। जैसे कैप्सिकम है, मतलब शिमला मिर्ची है, गाजर है, लेट्यूस है, हरा धनिया है, शिमला मिर्ची है, ये सारी चीज़ जब हम मिला देंगे तो हमारा एक Rainbow salad तैयार हो जाता है। और ये खाना का रेशियो भी देखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप खाना खाते हैं सौ ग्राम, या मान लीजिए आप खाना खा रहे हैं दो सौ ग्राम, तो जो भी खाना खाएं आप उसका चालीस परसेंट सलाद होना ज़रूरी है, चाहे आपका लंच हो चाहे आपका डिनर हो। तो लंच डिनर में बहुत ज़रूरी है, मस्ट है, और सलाद खाना आपको ज़रूरी है। तो चलिए बनाते हैं आज Rainbow salad कैसे बनता है, आपको दिखाऊंगा बना के, क्या-क्या यूज होता है उसमें, कैसे सब्जियां क्या बनाई जाती हैं, है ना। तो सलाद बोलेंगे तो सब लोग यही समझते हैं कि सलाद मतलब क्या है, मतलब गाजर हो गया, ककड़ी हो गया, यही सलाद हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, सलाद में हर तरह की हर रंगीन सब्जियां मिलाई जाती है और बहुत ही ज़रूरी है रंगीन सब्जियां खाना, जो कि हमारे शरीर पे अलग-अलग विटामिन और मिनरल्स ज़रूरी है। वो सारे रंगीन कलर जब हम खाते हैं तो वो पूर्ति हो जाता है। तो अब ज़्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगा, आप सलाद के ऊपर जाते हैं, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। चलिए देखते हैं फिर कैसे बनता है। आप भी ऐसे बारीक सा पतला पतला काट कर लीजिएगा। ये है शिमला मिर्ची जो मैंने काट लिया अभी, और ये है गाजर, जो कि इसमें बीटा कैरोटीन मिलता है, विटामिन ए मिलता है, जो अपने आँखों के लिए बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही इम्पोर्टेंस है ये शरीर के लिए। बहुत सारे विटामिन और मिलते हैं। और ये रहा टमाटर। टमाटर जो है विटामिन सी का मुख्य स्रोत है और ये खाना बहुत ही ज़रूरी है। कच्चा खाएँ तो बहुत अच्छा है, लेकिन पका के भी इसको खा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन सलाद में आप ज़रूर खाएं, टमाटर खाना बहुत ही ज़रूरी है। और ये रही हमारी ककड़ी। मतलब थोड़ा-थोड़ा करके आपको रंगीन सलाद जिसको बोलते हैं, यानी रम्बो, रेनबो टाइप का मैं सलाद आपको बना रहा हूँ आज, बना के दिखा रहा हूँ। और ये रहा हमारा बीटरूट जो मैंने काट लिया पहले से, लेकिन थोड़ा इसको बारीक कर लेंगे तो खाने में इजी हो जाएगा। तो ये हमारे देखिए अभी एक दो तीन चार पाँच, यानी हरा हो गया, पीला हो गया, लाल हो गया, है ना, और येलो कलर हो गया। और ये देखिए इसके साथ साथ हम लोग एक आंवला भी काट लेंगे, जिसमें आपको तो मालूम ही है कितने ज़्यादा इसमें विटामिन और मिनरल पाया जाता है, खास करके विटामिन सी जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अभी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसका इम्यूनिटी पावर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है ये। तो ये जो है सारे सलाद हो गए। अब मैं जो है इसको निकाल लूँगा एक प्लेट में। प्लेट तैयार कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप घर पे खाते हैं कोई बात नहीं है, लेकिन मान लीजिए आपके घर में कोई गेस्ट आया है तो थोड़ा सा इसको ड्रेसिंग में ध्यान देंगे। ड्रेसिंग कैसे किया जाता है, ड्रेसिंग भी इम्पोर्टेंट है सलाद बनाने के साथ साथ। तो ऐसे आप सजा दीजिए एक एक करके, ऐसे सजा सकते हैं। थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा, अपने को भी अच्छा लगेगा, खाना तो है ही। लेकिन हम लोग अब क्या है कि जब घर पे कोई आता है बाहरी आदमी तो ही उसको ज़्यादा ध्यान देते हैं, बाकी टाइम तो यूँ ही सोचते हैं चलो यार कैसे भी तो खाना ही है। लेकिन नहीं, देखिए जैसा दिखता है ना वैसे ही हमारे शरीर पे भी असर पड़ता है। यानी आप खाने को किस तरीके से देखते हैं, खाने को आप किस तरीके से पेश करते हैं, उसके ही सब हिसाब से ही हमारे शरीर पे, है ना। ऐसे ड्रेसिंग कर लीजिए उसका, देखने में भी आपको अच्छा लगेगा, खाने में भी तो टेस्टी है ही। और ज़्यादा टेस्ट इसको लाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा धनिए का जो है आपके पास जो भी अवेलेबल है, मतलब अगर चटनी वटनी है तो अपना डाल सकते हैं इसे। अब देखिए रंग बिरंगी आपको सारे कलर इसमें नज़र आएंगे। ये हरा हो गया, ये पीला हो गया, ये लाल हो गया, है ना। तो इस तरीके से बोलते हैं रेनबो, यानी रेनबो स्टाइल में ये हमारा सलाद तैयार हो गया।
और उसके साथ साथ मैंने जो आंवला लिया था, आंवला भी ऊपर से डाल देंगे। देखिए दोस्तों, ये हो गया हमारा सलाद तैयार। अब इसको खाने के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ, खुद भी। तो इस तरीके से। और एक इम्पोर्टेंट चीज़, इसमें जैतून ऑयल का ड्रेसिंग ज़रूर करें। खाने में healthy है, मतलब खाने में टेस्टी है और healthy भी है। और इसमें थोड़ा सा नमक आप ज़रूर डाल दें। नमक डाल देंगे तो इसका टेस्ट जो है और ज़्यादा बढ़ जाएगा, है ना। तो ये रहा, तैयार हो गया अभी हमारा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं कोई भी रेसिपी या कुछ भी जो आपको चाहिए, जो आप कमेंट करेंगे उसके हिसाब से, आपके सजेशन के हिसाब से मैं नया वीडियो डालूँगा, नया वीडियो अपलोड करूँगा, वो वीडियो आपको इमीडिएट मिलेगा। Thank you very much.